ओम नमः शिवाय, जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। शनि जो है अपनी मूल राशि कुंभ में आ चुके हैं 17 जनवरी 2023 को। तो वो जो बदलाव है वो तब तो हो चुका है, लेकिन उस बदलाव का तब होना और उसके प्रभाव का अब होना आपको दिखाई देगा। मैं ये वीडियो अब इसलिए ये बात आपके साथ साझा कर रहा हूँ क्योंकि शनि ढाई वर्षों तक अपनी मूल राशि में रहेंगे और अभी उसे 17 जनवरी से लेकर अप्रैल तक उनसे लगभग 45 दिन से ऊपर हो चुके हैं। और जैसे ही 45 दिनों से ऊपर शनि अपनी मूल राशि में रहता है, तब उसके प्रभाव और ज़्यादा निखर कर बाहर आते हैं। वो प्रभाव कौन से हैं जो आपकी लाइफ में आने वाले अप्रैल, मई और जून में दिखाई देंगे? क्योंकि शनि न्याय के देवता है, शनि कई सारी बाधाओं को खत्म करने वाले हैं, शनि कई सारी पीड़ाएं देने वाले हैं और शनि जिसके भी जीवन में आता है कई सारी चीज़ें बदल जाती है। तो क्या बदलेगा आपके जीवन में, हम आज इस वीडियो में इसी विषय पर बात करेंगे। लेकिन उससे पहले एक निवेदन मैं आपसे करना चाहता हूँ। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल से नहीं जुड़े हैं तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े। कमेंट्स में भोलेनाथ का कोई एक नाम लिखें। अगर आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे करवाना, वर्तमान जीवन में कोई तकलीफ, परेशानी या कोई प्रश्न जो आपको जानना है तो स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हैं। सबसे पहला काम होगा कि शनि के बदलाव से इस अप्रैल, मई और जून इन तीन महीनों को देखकर इन चीज़ों को ऑब्जर्वेशन हम कर रहे हैं। पहला बात है कि जितने सारे विवादित स्थितियां आपकी लाइफ में, उनमें सेटल डाउन और शनि आपको बहुत रिलैक्स और राहत महसूस कराएगी। साथ ही साथ कोई बड़ा आर्थिक लाभ, जो धन रुका हुआ है, कोई डील रुकी हुई है, व्यापार में पैसा रुका हुआ है, नौकरी में पैसा रुका है, आपका कहीं से भी जो धन रुका हुआ है वो धन आपको शनि देकर जाएगा। कहीं से भी वो आपका धन आपको मिल जाएगा। इन तीन महीनों में एक सकारात्मक बात आपके साथ ये होगी। तीसरा है कि वो जातक जिन जातकों को कई सारी स्ट्रगल्स अभी तक जो जूझ रहे थे, उनकी लाइफ में सडन बहुत जल्दी जल्दी चेंजेस आते रहे हैं, उनके लाइफ में स्थिरता आएगी। और विवाह के भी बहुत पॉजिटिव योग हैं। जिन जातकों को बहुत दिनों से विवाह नहीं हो रहा, जो नया व्यापार खोलना चाहते हैं, उनके लिए भी बहुत पॉजिटिव समय है। ओवरऑल ये तीन महीने शनि आपको बहुत पॉजिटिव फायदे देगा। ओम नमः शिवाय।